आपने कोर्ट में देखा होगा कि पत्नियाँ झूठ बोलती हैं कि मैं नहीं कमाती हूँ और वे कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ काम करती रहती हैं। ऐसे में जब पति के सामने सच्चाई आती है कि पत्नी ने झूठ बोला कि मैं हाउस वाइफ हूँ और वो कमा रही है, उसके सबूत लेकर जब वो कोर्ट में जाता है, एप्लीकेशन लगाता है, old section section 340 CrPC, new section section 379, ऐसे में फिर कोर्ट उस एप्लीकेशन को डिक्लाइन कर देती है, मना कर देती है कि भी इस एप्लीकेशन को लास्ट में डिसाइड करेंगे जब जजमेंट पास होगा, अभी आप मेंटेनेंस दीजिए। उसी के रिगार्डिंग ये जजमेंट आई हुई है ilahabad high court की, जो कि कहती है कि पहले हस्बैंड जो एप्लीकेशन लगाई है, old section section 340 CrPC, new section section 379, उसको पहले डिसाइड किया जाएगा और उसके बाद आगे प्रोसीडिंग बढ़ेगी। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Advocate Dheeraj Kumar, आपका स्वागत करता हूं आज की वीडियो में। जजमेंट सिर्फ दो पेज की है, एक फ्रंट एक बैक। इसके अंदर होता क्या है, क्या फैमिली कोर्ट कानपुर नगर में वाइफ केस फाइल करती है सेक्शन 125 crpc में। उसके अंदर ये कहते हैं कि मैं हाउस वाइफ हूँ, मेरे पास कोई इनकम का सोर्स नहीं है, मुझे हस्बैंड से मेंटेनेंस दिलाया जाए। ऐसे में जज साहब मेंटेनेंस का ऑर्डर पास करते हैं कि फाइव थाउजेंड रुपीज़ हस्बैंड की तरफ से वाइफ को पे किए जाएँगे। ये ऑर्डर पास होता है 17 मार्च 2020 को। इसके बाद बात आगे बढ़ती है, हस्बैंड को को पता चलता है कि वाइफ एक फिजियोथेरेपिस्ट के रूप में जयराम हॉस्पिटल कानपुर नगर में काम कर रही है। इस चीज़ के रिगार्डिंग वो एविडेंस कलेक्ट करता है और अभी जो ओल्ड सेक्शन था सेक्शन 340 crpc, उसके अंदर एप्लीकेशन लगाता है और एप्लीकेशन लगाकर कोर्ट को कहता है कि भी देखिए वाइफ कमा रही है, वाइफ ने कोर्ट के सामने झूठ बोला। सेक्शन 340 crpc जो कि अब नया 379 है, वो कहता है कि अगर आप कोर्ट के सामने कोई भी बात झूठ बोलते हैं ऑन ओथ, यानी कि जब आप एविडेंस देते हैं या फिर रिटर्न में एज ए एविडेंस में, तो उस वक्त अगर आपने कोई भी कोर्ट के सामने झूठ बोला है तो आपको इस सेक्शन के तहत कार्रवाई होगी और आपको सज़ा मिलेगी। सज़ा उतनी मिलती है जितनी आप दूसरे को करवा सकते हैं उस केस में। तो इस प्रकार से एप्लीकेशन लगती है कि भी इसको पनिशमेंट दी जाए, इसने कोर्ट में झूठ बोला, झूठ बोलकर वो मेंटेनेंस ले रही है। लेकिन कोर्ट उस एप्लीकेशन को डिसमिस कर देती है, मना कर देती है कि भी नहीं, हम इस चीज़ को नहीं मानेंगे। वैसे नॉर्मल कोर्ट में जब भी एप्लीकेशन लगती है तो कोर्ट का यही रवैया होता है कि भाई इस एप्लीकेशन को लास्ट में फाइनल में डिसाइड करेंगे, जबकि जजमेंट पास होगी तब इसको भी डिसाइड करते हैं। ऐसे ही उसके एप्लीकेशन को भी डिक्लाइन किया जाता है कि भाई हम इसको स्टेज पर नहीं करेंगे, अभी आप मेंटेनेंस पे कीजिए। इसके बाद हस्बैंड चला जाता है ऊपर हाई कोर्ट में। हाई कोर्ट में जाकर अपनी बात रखता है कि भाई ऐसे ऐसे पत्नी कमाती है, उसकी ये एविडेंस है और मेरी एप्लीकेशन को पहले डिसाइड किया जाए। ऐसे में हाई कोर्ट ऑर्डर पास करती है कि भाई ठीक है, आपकी एप्लीकेशन को हम अलाउ करते हैं और जो फैमिली कोर्ट ने अपनी जो ऑर्डर पास किया है उसको हम डिक्लाइन करते हैं। इसमें हाई कोर्ट ये डायरेक्शन भी देती है कि हमारी जो ऑर्डर की जो ये जजमेंट है इसकी कॉपी जब फैमिली कोर्ट को मिलेगी, उसके मिलने के विद इन थ्री मंथ्स उनको इस केस को डिसाइड भी करना है।
तो इस प्रकार से हस्बैंड को रिलीफ मिलती है और एप्लीकेशन चली जाती है। ये जजमेंट है 15 दिसंबर 2023 की। तो इस जजमेंट के अकॉर्डिंग अगर किसी भी प्रकार की आपकी 340 crpc या नए सेक्शन में आप एप्लीकेशन लगाते हैं, वो एप्लीकेशन अगर आप कोर्ट में लगा रहे हैं तो साथ साथ इस जजमेंट की कॉपी भी लगाइए। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया, वहाँ से आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो आपको कोर्ट का कहना कि देखिए भाई 340 crpc या फिर 379 की जो भी नए सेक्शन की एप्लीकेशन है वो आपके सामने है, और इसको विद इन थ्री मंथ्स में जैसे कि ऊपर हाई कोर्ट की डायरेक्शन थी तो इसको पहले डिसाइड किया जाए। तो यहाँ पर दो चीज़ें सामने आती है, एक कि पहले इस एप्लीकेशन को डिसाइड करना है कि भाई पत्नी के रिगार्डिंग जो मेंटेनेंस है उसको उसी वक्त स्टे किया है और साथ में इस एप्लीकेशन को पहले डिसाइड करें और साथ में टाइम बाउंड भी किया है कि विद इन थ्री मंथ्स इसको डिसाइड करना है ऑर्डर मिलने के बाद। तो ऐसे में अगर आपकी वाइफ ने भी आपके खिलाफ कोई ऐसा झूठा केस किया हुआ है जिसमें वो छुपा रही है अपने आप को कि भाई वो कहीं ना कहीं से इनकम उसका सोर्स है, चाहे वो जॉब करके कर रही हो या कोई बिजनेस कर रही हो या पर कहीं पर काम करने जाती है, कैश में ले रही है अमाउंट, ऐसा जो भी कुछ है और कोई भी ऐसा एविडेंस आपके सामने आता है, आपके पास आता है और आप उसके को लेकर के कोर्ट में एप्लीकेशन लगाए तो जजमेंट की कॉपी साथ लगाएँ। इसके अलावा अगर भाई फैमिली कोर्ट डिक्लाइन करती है तो हाई कोर्ट का रास्ता आपके लिए खुला हुआ है। आप इस जजमेंट की कॉपी लेकर जा सकते हैं कि भाई देखिए ilahabad high court का भी ये ऑर्डर था, तो ऐसे ही आप भी सिमिलर, अगर वो ilahabad high court है तो अच्छी बात है, नहीं है कोई दूसरे हाई कोर्ट है तो आप सिमिलर हाई कोर्ट का भी डिसीजन जजमेंट ये दे सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आप मुझसे कॉन्टैक्ट करना चाहते हैं तो नीचे दिए मेरे नंबर 9278134222 पर व्हाट्सअप कर सकते हैं। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।